बादलो में जादूई रंगीला केक का घर यह कहानी गंगापूर में रहने वाली एक लड़की काब्या की है काब्या अपनी दादी के साथ रहती थी काब्या के माता पिता का कुछ साल पहले ही सरक दुर्घटने में मिर्त्यू हो गई थी काब्या को पढ़ाई लिखाई में बहुत ही रूची थी लेकिन पैसों की कमी की वज़े से वो अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाई काब्या के घर की आर्थिक स्थिती बहुत ही खराब थी इसलिए वो अपने घर का खर्चा चलाने के लिए एक बेकरी के दुकान में काम करने लगी काब्या को बहुत ही अच्छा केक बनाना आता था जिस वज़ा से उस बेकरी की मालकिन अनुराधा भी उससे बहुत खुश रहती थी लेकिन अनुराधा बहुत ही लालची और स्वार्थी महिला थी वो काब्या से पूरा दिन काम करवाती और उसे बदले में बहुत ही कम पैसे देती थी ऐसे ही कुछ दिन बीट चाता है एक दिन अनुराधा काब्या से कहती है काब्या आज हमें पूरे पचास केक बनाने का ओर्डर मिला है तुमारे हाथ का बना हुआ केक सभी ग्रहकों को बहुत ही पसंद आता है तो तुम ऐसे ही मन लगा कर केक बनाया करो मैं तुम्हारी तन्खा कुछ और बढ़ा दूँगी ठीक है मालकिन आप बिल्कुल पे चिंता मत करिए मैं पूरे मन से केक बनाऊंगी हाँ हाँ ठीक है ऐसे ही कुछ महिने बीट जाते हैं और काब्या का जनम दिन आने वाला था तो वो अपने मालकिन अनुराधा से कहती है मालकिन अगली हपते मेरा जनम दिन है तो मुझे उस दिन छुट्टी चाहिए छुट्टी? वो किसलिए? तुम्हे छुट्टे क्यों चाहिए? मालकिन अगली हपते मेरा जनम दिन आने वाला है इसलिए मुझे छुट्टी चाहिए क्योंकि मुझे उस दिन अपनी दादी मा के साथ बाहर घूमने जाना है अच्छा चला ठीक है ले लेना चुट्टी अब जाकर पहले आज का ओर्डर तयार करो सुबह से बहुत कस्टमर आ चुके हैं साम तक पूरे 50 केक तयार हो जाना चाहिए अनुराधा की बाते सुनकर काब्या केक बनाने में लग जाती है एक हपते बात काब्या का जनम दिन था लेकिन उसकी मालकिन अनुराधा ने उसे जनम दिन वाले दिन भी काम पर बुला लिया मुझे लगता है साइद मालकिन भूल गई है कि आज मेरा जनम दिन है इसलिए मैं सोप पर जाकर ही उनसे छुट्टी ले लूँगी यह सोचकर काब्या दुकान पर पहुँच जाती है और अपने मालकिन से छुट्टी मांगती है काब्या मैं तुम्हें छुट्टी नहीं दे सकती क्योंकि आज भी बहुत जादा केक का ओर्डर आया है तो आज तुम्हें सारा केक तयार करना है तो आज तुम्हें छुट्टी नहीं मिलेगी तुम्हें छुट्टी देकर हमें अपना नुक्सान नहीं करवाना है पर मालकिन आज मेरा जनम दिन है आज मैं काम नहीं करना चाहती, प्लीज, मुझे आज भर के लिए छुट्टी दे दीजिए, बस एक दिन की तो बात है, कल मैं समय पर आकर सारा काम कर दूँगी, बिल्कुल नहीं, तुम्हें कोई छुट्टी नहीं मिल सकती, अगर तुम्हें आज छुट्टी दे दिया, तो केक बनाने लग जाती है, काम खत्म हो जाने के बाद, घर जाते समय काब्या एक नदी के किनारे जाकर बैठ जाती है, और अपने माता पिता को याद करके, बहुत ही रोने लगती है, तभी उसे वहां किसी की आवाज सुनाई देती है, कोई मुझे बचाओ, मेरी मदद करो, हेल्प, हेल्प, आवाज सुनकर काब्या इधर उधर देखने लगती है, अरे यहाँ पर रोने की किसकी आवाज आ रही है, लगता है कोई मुसीबत में है, मुझे चलकर उसकी मदद करनी चाहिए, लेकिन यह आवाज तो जंगल की तरफ से आ रही है, मुझे वहां जाकर द बंधी हुई है, और मदद के लिए चिला रही है, काब्या जल्दी से भागते हुए उस पड़ी के पास जाती है, और पेर से बंधे हुए पड़ी को जल्दी से खोलती है, और उसके बाद काब्या उस पड़ी से बोलती है, आप कौन है और आपको इस तरह पेर में किसने ब चाही है जादूई परी आप परिलोक में रहती हो क्या हां काव्या मैं परिलोक में ही रहती थी पर पिछले साल मेरे जनम दिन पर मुझे रानी परी ने जादूई रंग बिरंगा केक का घर गिफ्ट किया है जो उपर बादलो में है और आजकल मैं उसी में रहती हूं लेकिन अभी में वहां नहीं जा सकती हूं क्योंकि सैतान ने मेरी जादूई छड़ी तोड़ दी है और मैं बिना जादूई छड़ी के उस जादूई रंगीला केक के घर के अंदर नहीं जा सकती हूं क्या तुम मेरी मदद करोगी परीजी पर भला मैं आपके क्या मदद कर सकती हूं काब्या, तुम्हें बादलों के पास जाना होगा, वहां तुम्हें दो बड़े केक का घर दिखाई देगा, उस केक घर में एक केक का घर रंगीला जादूई केक के मयावी सक्ति से बनी हुई है, उन दोनों जादूई केक के घर में से एक घर असली है और दूसरा घर नकली है जब तुम उन दोनों केक के घर के पास जाओगी तो तुम्हें अपनी समझदारी से असली जादूई रंगीला केक के घर को पहचानना होगा उसके बाद दूसरा नकली जादूई केक अपने आप ही गायब हो जाएगा असली रंगीला जादूई केक के घर के अंदर रानी परी की दी हुई जादूई छड़ी है अगर तो मुझे वह जादूई छड़ी लाकर दोगी उसके बाद ही मैं उस जादूई रंगीले केक के घर के अंदर जा सकूँगी पर परीजी मैं उपर बादलों के पास कैसे जा सकती हूं भला मेरे पास आपके जैसे पंक तो है ही नहीं जिससे कि मैं उरकर उसके पास जा सकूँ काब्या तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें वहां तक जाने का रास्ता बताती हूं यह कहते हुए जादूई परी ताली बजाती है तभी उसके सामने सीधिया परगट हो जाती है जो सीधिया सीधे बादलों के पास जा रही होती है यह देखकर काब्या चोक जाती है तभी जादूई परी बोलती है काब्या तुम जल्दी से चड़कर इन सीधियों से उपर चली जाओ तुम्हें वहाँ दो रंगीला केक घर मिलेगा मैं तुम्हारा यही पर इंतजार करूंगी काब्या उन सीडियों पर चड़ते हुए बादलों के पास पहुँच जाती है बादलों के पास पहुँचते ही उसे वहाँ दो जादूई रंगीले केक घर दिखाई देता है जैसे ही वह रंगीला केक गर के पास पहुँशती है तब ही पहले केक घर से आवा जाती है तुम्हारा स्वागत है इत जादुई रंगीले केक की दुनिया में जादुई केक हूँ अगर तुम मेरे घर के अंदर आओगी तो तुम्हे जो चाहिए वह सब कुछ मिलेगा को भी दूसरा जादुई रंगीला केक कहता है नहीं तुम इसकी बातों में मता ना इसकी बातों पर विश्वास मत करना अब मैं हूं असली जादुई रंगीला केक कौन सा है दोनों केburg की भाते सुनकर काव्या सोच में पड़ जाती है और मनीमन सोचने लगती है पहले चादूई रंगिला के घर के अंदर सिर्फ सुफ ही है लेकिन दूसरे जादूई दूसरा केक ही असली जादूई रंगीला केक घर है यह सोचकर काबिया ने कहा मुझे दूसरे जादूई रंगीला केक घर के अंदर जाना है काबिया के इतना बोलते ही पहला रंगीला केक का घर अपने आप गायव हो जाता है वही दूसरे रंगीले केक के घर का दरवाजा अ कुछ मौजूद था फिर वो टेवल पर रखा हुआ जादूई छरी लेकर जादूई पड़ी के पास लोट आती है या देखकर जादूई पड़ी बहुत ही खुस होती है और काब्या से बोलती है काब्या तुम बहुत ही अच्छी हो तुमने लालच बिल्कुल भी नहीं किया मैं तो बस तुम्हारी परिक्षा ले रही थी और तुम मेरी परिक्षा में खरी उतरी हो तुमने इस जादूई छरी का बिल्कुल भी गलत इस्तमाल नहीं किया है मुझे किसी सैतान ने कैद नहीं किया था मैं तो बस तुम्हारी परिक्षा ले रही थी और मैं परी लोग क केक गिफ्ट कर रही हूं या कहते हुए जादूई परी अपनी जादूई छड़ी घुमाती है और देखते ही देखते काब्या के सामने एक जादूई रंगीला केक का घर परगट हो जाता है काब्या अब से यह जादूई रंगीला केक घर तुम्हारा है अब हर सल तुम अप अपना खुद का बेकरी खोलना और खुद का बिजनेस स्टार्ट करना यह सुनकर काब्या बहुत ही खुश हो जाती है और खुशी-खुशी जादूई पड़ी का धन्यवाद करती है और फिर अपनी दादी मा के साथ खुशी-खुशी जादूई रंगीला केक के घर में रहन लगी और गरीब और अनात बच्चों को हर सल अपने जनम दिन पर नए नए कप्रे और तरह के केट बाटने लगी तवि एक दिन काब्या की थरक्की देख कर उसकी मालकिन अनुराध़ा को अपनी गलति का है सास होता है और अनुराधा काब्या के पास जाती है और बोलती है काब्या बेटा मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया अरे कोई बात नहीं मालकिन काब्या की जिल्डगी में आप खुसियां ही खुसियां थी ये सब जादूई परी के जादूई रंगिले केक की वज़से संभव हो पाया थ खुसी खुसी अपना जीवन वैतित करने लगी जादूई तीन मखमली गाउन यह कहानी रामपूर गाउं की है जहां एक संकर नाम का आदमी अपनी दो बेटी और अपनी पत्नी के साथ रहता था संकर की दोनों बेटियां जुर्वा पैदा हुई थी इसलिए उन दोनों का नाम आर्ती और माला रखा गया और वो अपने परिवार के साथ खुसी-ुसी रहती थी उन लोगों की जिन्दगी में किसी भी तरह की कोई परेसानी नहीं थी तभी ऐसे ही कुछ दिनों बात आर्ती और माला का जनम दिन आता है तभी जब उस दिन वह दोनों सोकर उठती ह तो वह देखती है कि उनके सामने उनके माता पिता खड़े हैं और उनके उठते ही वे लोग उन्हें जनम दिन विश करते हैं और तब ही वह दोनों बेहने बहुत ही जादा खुस हो जाती है और उसके बाद उनके पिता कहते हैं आज मैं बहुत खुस हूँ क्योंकि आज मेरी दोनों बेटियों का जनम दिन है इसलिए मैं चाहता हूँ तो क्यों न आज हम लोग कहीं बाहर घुमने चले हैं हाँ आप सही कह रहे हो पिता जी आज हम लोग कहीं बाहर घूमने चलते हैं बहुत मज़ा आएगा बाहर घूमने जाने की बास सुनकर वे दोनों बहने बहुत खुश हो जाती है तब ही थोरी देर में उसका पूरा परिवार घूमने जाने के लिए तयार हो जाता है और फिर बाहर घूमने जाने के लिए चले जाते हैं आज संकर का पूरा परिवार बहुत खुश था लेकिन उन लोगों को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि उन लोगों की यह खुशी सिर्फ चंद मिंटों की है क्योंकि तेज स्पीड में गारी चलाने की वज़े से उनकी लोग संकर और उनकी दोनों बेटियों को होस्पीटल लेकर जाते हैं और वहाँ पर उनका कई दुनों तक इलाज चलता है तब जब संकर को होस आता है तो डॉक्टर उसे उसकी बीवी के मोत की खवर देते हैं या सुनकर संकर पूरी तरह से तूट जाता है और जोड़ जो को पता चलती है तो वे दोनों भी फूट फूट का रोने लगती है उन लोगों की जिल्दगी से तो जैसे खुसियां ही चली गई थी क्योंकि अब वह लोग नहीं किसी से बात करते और नहीं कुछ खाते पीते थे वे लोग बस अपने कमरे में ही दिन भर उदास बैठे रह अचाहा था तबहीए एक दिन अचाहर जब घर आता है तो उसकी दोनों बेटियों उनसे कहती है पिता जी अब हमारी मां हमारे पास कभी नहीं आएगी तुम चिंता मत करो मेरी बीटियों तुमारी पास एक दिन जरूर आएगी और मैं तुम म्हें लोगों के लिए तुमा बात कह तो दी लेकिन उसे यह बात खुद भी नहीं पता थी कि वह उन लोगों के लिए उनकी मख कहां से लेकर आएगा तभी संकर दूसरी शादी करने की सोचता है वह कुछ ही दिनों के बाद काजल नाम की ओरस से दूसरी शादी कर लेता है क्योंकि काजल के पती की भी को देख कर आरती और माला बहुत ही जादा खुस हो जाती है क्योंकि उन्हें लगता था कि उनकी नई मा उन्हें उनकी मा की तरह ही प्यार करेगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है कुछ समय तक तो सब कुछ बिलकुल ठीक चलता है लेकिन कुछ समय के बाद काजल ने भी घर का सारा काम करवाती थी और अपनी बेटी से बहुत प्यार करती थी जब संकर काम पर चला जाता था तो काजल उन दोनों बेनों से घर का सारा काम करवाती थी ऐसे ही एक दिन जब संकर काम पर चला गया तभी काजल आरती और माला से कहती है अरे ओ महरानी अब तुम दोन मा उठकर घर का सारा काम करो और मैं अपनी बेटी के साथ स्वापिंग करने जा रही हूं और जब मैं वापस आऊ तो घर का सारा काम हो जाना चाहिए वरना मैं तुम दोनों के टांगे तोर दोंगी समझे तुम दोनों ठीक है मा हम लोग घर का सारा काम कर लेंगे लेकिन माँ मेरे और माला के भी कप्रे पुराने हो चुके है और पिताजी ने भी कहा था कि माँ से बोल देना वो तुमारे लिए नए कप्रे ले आईगी तो क्या आप हमारे लिए bhi नए कप्रे ले आऊगी अरे तरह बाप ने कहा है ना तो उसीसे जाकर मांग क्योंकि मेरे पास इतना फौल तो समय नहीं है कि मैं तुम लोगों के लिए कपरे खरिदने में समय वरवाद करूँ और तुम लोगों के पास जो है ना वही पहनो ज्यादा इस टाइल मारने की जुरत नहीं है समझे इतना केकर काजल अपनी बेटी को लेकर सौपिंग करने के लिए चली जाती है तभी थोरी देर बाद काजल अपनी बेटी के लिए एक सुन्दर सी ड्रेस लेकर आती है और जब उस ड्रेस को आरती और माला देखती है तो उन्हें भी वो ड्रेस बहुत ही पसंद आती है तभी वे लोग काजल से कहती है अरे वाँ मा ये ड्रेस तो कितना खुबसूरत है खुबसूरत तो होगा ही क्योंकि यह मैं अपनी बेटी के लिए लाई हो और वैसे भी तुम दोनों से किसे ने पूछा है इसलिए तुम दोनों चुपचाप यहां से जाओ और अपना काम करो चलो अब भगो यहां से उसके बाद काजल की बेटी सोनम कहती है अरे मा आपको पता है ना कि कल हमें पार्टी में जाना है तो मैं यही गवन फैन कर कल पार्टी में जाओंगी क्योंकि मा वहाँ पर एक बहुत बरे बिजनेसमेन के दोनों बेटे आ रहे हैं और इसलिए मैं चाहती हूँ कि उन लोगों की नजर सिर्फ मुझ पर ही ठिकी हो हाँ मेरी बच्ची तुम देखना उन लड़कों को तो तुम ही पसंद आओगी और अगर उन दोनों में से कोई भी एक तुमसे साधी करने के लिए तयार हो गया तो मेरी बेटी के किसमती बदल जाएगी तभी आरती और माला का भी पार्टी में जाने का बहुत मन था लेकिन काजल उन्हें पार्टी में जाने के लिए मना कर देती है दुखी होकर आरती और माला अपने कमरे में चली जाती है तभी आरती कहती है मेरा भी पार्टी में जाने का बहुत मन कर रहा है लेकिन माने तो हमें साफ साफ मना कर दिया है हाँ तुम सही कह रही हो आखिर वो हमारी सोतेली मा है ना इसलिए वो हमारे साथ ऐसा करती है अगर आज हमारी मत जिन्दा होती तो वो हमारे साथ ऐसा कभी नहीं होने देती इतना कहकर कुछ समय बाद आरती और माला सो जाती है तभी आगले दिन काजल और उसकी बेटी तयार होकर पार्टी में चली जाती है इधर बिचारी आर्ती और माला उदास होकर रह जाती है तभी अचानक बाहर से कुछ आवाज आती है दोनों बेहने उस आवाज को सुनकर बाहर जाती है तो वो देखती है कि एक गरीब बूढी ओरत उनके घर के बाहर खड़ी है और वो उनसे खाना मांग रही है अरे अम्मा आप अंदर आईए मैं आपको खाना खिलाती हूँ तभी आर्ती अम्मा को अंदर लेकर जाती है और दोनों बेहने मिलकर उस गरीब अम्मा को खाना खिलाती है खाना खाने के बाद वो अम्मा बोलती है अरे बेटी तुम लोगों के घर में कोई नहीं है क्या तुम्हारे माता पिता कहा है तबी माला उस बूड़ी महिला को सारी बाते बताती है अच्छा तो ऐसी बात है अब तुम चिंता मत करो बेटी अब तुम दोनों भी उस पाटी में जा सकती हो और देखना उस बिजनेसमेन के बेटे को तुम दोनों बेहने ही पसंद आओगी और इसके लिए मैं तुमें कुछ देना चाहती हूँ इतना कहकर वा बूड़ी महिला अपने जादू से जादूई तीन गाउन ले आती है और कहती है सुनो बेटी इन तीनों गाउन में से दो गाउन जादूई है और इने पहन कर तुम दोनों बहुत ही खूबसूरत लगोगी और यह तीसरी वाली गाउन तुम अपनी सोतेली बेहन को दे देना इतना कहकर वा आम्मा वहां से चली जाती है तभी जैसे ही आरती और माला वह जादूई गाउन पहनती है तो वह राजकुमारी की तरह सुन्दर दिखने लगती है वे दोनों एक दूसरे को देखी रहे होते हैं कि तभी वहां पर उसके पिता संकर आ जाता है और उनसे कहता है अरे वाह मेरी दोनों बेटिया तो आर राजकुमारी जैसी लग रही है लेकिन बेटी कहां जाने कितनी तयारी हो रही है तभी आरती और माला अपने पिता को सारी बात बताती है अच्छा तो ये बात है फिर तो मैं भी चलूँगा तुमारे साथ पार्टी में उसके बाद आरती और माला अपने पिता संकर के साथ पार्टी में चली जाती है और जब वो दोनों बेरे पार्टी में पहुँशती है तो सभी की नजर आरती और माला पर होती है तभी आरती और माला को पार्टी में देखकर काजल को बहुत गुस्सा आता है अरे मा ये दोनों मनूस बेने इहां कैसे आ गई अरे पता नहीं बेटी और उपर से अपने बाप को भी लेकर आई है और अब इसके बाप के सामने तो हम इसे कुछ कह भी नहीं सकते तब ये काजल संकर के सामने दिखावा करते हुए कहती है अरे आरती और माला बेटी जब मैंने तुम लगों से कहा था कि पार्टी में आने के लिए तब तो तुम दोनों ने मना कर दिया था चलो अच्छा ही हुआ तुम दोनों भी अब इहां पर आ गई हो उसके बाद आरती और माला एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराती है और अपनी जादूई गाउन की मदद से वो अपनी स्वतेली बेहन के ड्रेस पर जूस गिरा देती है अरे यह क्या हुआ मेरी बेरेस तो पूरी तरह से खराब हो गई और अभी थोरी देर में ही उस बिजरस्मेन की बेटे आने वाले हैं अब मैं क्या करूँ मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा अरे सोनम तुम चिंता मत करो मेरे पास एक बहुती सुन्दर गाउन है तुम वो पहन लो तभी उस अम्मा का दिया हुआ वह गाउन जैसे ही सोनम देखती है वो बहुती ज़्यादा खुस हो जाती है क्योंकि उसे वह गाउन बहुती पसंद आता है तभी वो उस गाउन को लेकर चेंजिंग रूम में चेंज कर लेती है लेकिन जैसे ही सोनम वो गाउन पहनती है गाउन पहनते ही सोनम बहुती बसुरत दिखने लगती है और पूरी पार्टी में पागलों की तरह हरकते करने लगती है तभी यह सब देखकर काजल को बहुत बुरा लगता है लेकिन आर्थी और माला यह सब देखकर बहुत खुश होती है और पार्टी में आए सभी लोग सोनम की ऐसी हरकते देखकर उसका बहुत मजा कुराते हैं तब थोरी ही देर बाद उस बिजनस्मेन के दोनों बेटे वहां आ जाते हैं और वह आर्थी और माला को देखते ही उन्हें पस से हो जाती है और उधर सोनम पूरी तरह से पागल हो जाती है और वह किसी के भी सामने पागलो जैसी हरकते करने लगती है जिससे काजल की बहुत बेशती होती है और उसे बहुत बुरा लगता है इस तरह काजल और सोनम को उसे उसको किये का सजा मिल जाता है तो मेरे प्यार करें और हाँ दोस्तों अगर आपने अब तक मेरे चैनल जादूई टीबी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा कर अभी सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हूं फिर किसी ऐसे ही जादूई मज़दार कहानी के साथ तब तक अपना ध्यान रखे बाइब दोस्तों